तो hello everyone, welcome to eLearnam। स्वागत है आपका eLearnam पे। तो होप कि आपको ये पीएचडी एंड जॉब अपडेट्स के सेशन पसंद आ रहे होंगे, आप एंजॉय कर रहे होंगे और जगह डिफरेंट डिफरेंट जगह अप्लाई करके आप उसका फ़ायदा भी उठा रहे होंगे, ठीक है। तो उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज ही मैं बहुत ही अच्छे जॉब या पोजीशन की बात करने वाला हूँ फ्रॉम यूपीएससी, ठीक है। तो साथ एक समरी बता देता हूँ, ये जो जॉब पोजीशन है, ये जो पोस्ट है उस पोस्ट का नाम है साइंटिस्ट भी, और इसमें एमएससी बॉटनी या फिर उससे अलाइड फील्ड्स वाले एलिजिबल हैं। तो पोस्ट का नाम है साइंटिस्ट बी, और इसमें जो भी बॉटनी या अलाइड फील्ड से आपने मास्टर्स कर रखा है तो आप इसके एलिजिबल है। और साथ ही साथ इसकी एक अच्छी बात है कि इसमें जो भी एक्सपीरियंस नीडेड है वो डिजायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है। जैसे कि पहले होता था कुछ कुछ एक्सपीरियंस मैंडेटरी होते थे, लेकिन इसमें एक्सपीरियंस डिजायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है। और इसमें जो भी मास्टर्स इन बॉटनी है उस वो इसके एलिजिबल है। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसमें डिटेल के बारे में। तो सबसे पहले वैकेंसी नंबर, ये वैकेंसी नंबर ये है, पोस्ट का नाम है साइंटिस्ट बी, ठीक है। तो ये वैकेंसी नंबर और पोस्ट आपको ध्यान रखना होगा फॉर्म फिल करते वक्त। मिनिस्ट्री, किस मिनिस्ट्री के अंदर ये पोस्ट है, तो ministry of environment forest and climate change, और ऑर्गेनाइजेशन का नाम है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। तो पोस्ट का नाम है साइंटिस्ट बी, मिनिस्ट्री है ministry of environment forest and climate change, और ऑर्गेनाइजेशन का नाम है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। अब बात कर लेते हैं क्या कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं इसमें, ठीक है। तो नंबर ऑफ सीट्स की बात करें, सबसे पहले अनरिजर्व पोजीशन या जनरल पोजीशन नंबर थ्री है, तीन सीट इसमें अनरिजर्व्ड है जो कि सभी कैटेगरी ओपन है, और एक सीट ओबीसी के लिए रिजर्व्ड है, तीन सीट एससी के लिए रिजर्व्ड है। तो टोटल इसमें three one plus three, total number of seat seven है, ठीक है। तो तीन तीन अनरिजर्व कैटेगरी है, एक ओबीसी के लिए रिजर्व्ड है और तीन तीन एससी के लिए रिजर्व्ड है, सात तो उसमें total number of seat seven है जिसमें तीन अनरिजर्व्ड है। अब बात कर लेते हैं पे स्केल के बारे में। तो इसमें लेवल टेन का पे मिलेगा जो कि अराउंड होगा fifty six thousand one hundred plus इसमें आपको डीए भी मिलेगा पर मंथ, ठीक है। तो इसमें लेवल टेन का पे मिलेगा जो है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड, साथ ही साथ आपको डेली अलाउंस भी मिलेंगे। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब बात कर लेते हैं एज। तो एज इसमें मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए। जो भी अनरिजर्व कैटेगरी में अप्लाई करेंगे उसमें मैक्सिमम आपकी एज थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए जनरल कैंडिडेट्स, ठीक है। बात कर लेते हैं एससी या एसटी कैंडिडेट्स। एससी और एससी कैंडिडेट्स जो हैं फोर्टी ईयर्स तक एलिजिबल है इसमें अप्लाई करने के लिए। तो एससी एसटी कैंडिडेट जो भी फोर्टी ईयर्स तक हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं। और नेक्स्ट है ओबीसी कैंडिडेट, तो ओबीसी कैंडिडेट थर्टी ईयर्स ईयर्स तक के लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी इसमें थर्टी फाइव ईयर्स तक के लिए एलिजिबल है, S C S T candidate forty years तक के लिए एलिजिबल है, और साथ ही साथ ओबीसी में के लिए थर्टी एट ईयर्स के लिए एलिजिबल है, ठीक है।
और नेक्स्ट बात करते हैं क्वालिफिकेशन। तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए किसमें, बॉटनी, हॉर्टिकल्चर या organic chemistry from recognised university. Means botany या उससे कोई भी अलाइड फील्ड, साथ ही केमिस्ट्री भी इसके लिए एलिजिबल है। बात कर लेते हैं डिजायरेबल, डिजायरेबल मतलब ये मैंडेटरी नहीं है, जो कि है कि अगर आपके पास taxonomy like, uh, study of angiosperm bryophytal lichens, इसमें अगर आपका एक्सपीरियंस है, साथ ही साथ लैटिन, जर्मन, फ्रेंच, रशियन में नॉलेज है, तो ये सब, uh, डिजायरेबल होगा। लाइक ये कैंडिडेट्स प्रीफर किए जाएंगे, लेकिन ये कोई भी, uh, एसेंशियल नहीं है। अगर आपने सिर्फ मास्टर कर रखा है बॉटनी में तो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, ठीक है। ड्यूटीज क्या होंगे, तो ड्यूटी में आपके बोला गया है कि आप जो है टैक्सोनॉमिक रिसर्च करेंगे, प्लांट्स को आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है, साइंटिफिक हर्बेरियम फाइल्स बनाएंगे, सब फील्ड एक्सरसाइज करेंगे, साथ ही साथ अपने सुपरवाइज, अ, बॉटनिकल असिस्टेंट और टेक्निकल असिस्टेंट को सुपरवाइज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें प्रोबेशन पीरियड। तो प्रोबेशन पीरियड का मतलब है दो इयर्स, लाइक इस इनिशियली आप टू इयर्स के लिए रिक्रूट किए जाएंगे, लाइक इनिशियली पहले आप दो इयर्स के लिए रिक्रूट किए जाएंगे, फिर उस आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से आपके ग्रुप को, पोस्ट को परमानेंट किया जाएगा। यहाँ पे इन्होंने लिखा है ये पोस्ट परमानेंट है, लेकिन उससे पहले दो इयर्स का प्रोबेशन पीरियड होगा। पहले दो पीरियड्स पर आपका वर्क देखा जाएगा, अगर आपका वर्क सेटिस्फैक्ट्री लगता है तो इस पोस्ट को परमानेंट किया जाएगा, ठीक है। तो एक बार समरी में बता दूं, ये इसमें ये साइंटिस्ट बी की पोजीशन है, इसमें मास्टर चाहिए बॉटनी में, ठीक है, बॉटनी या अलाइड फील्ड्स इसके लिए एलिजिबल है, और इसमें लेवल ऑफ पे होगा 56,000, और साथ ही साथ इसमें नंबर ऑफ सीट्स सेवन है, तीन अनरिजर्व, एक ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए थ्री सीट्स, ठीक है, और लेवल ऑफ पे 56,100, ठीक है। तो आपको अप्लाई करने के लिए इस Apply Link ग्रुप, अ, डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आपको वहां से जाके अप्लाई करना होगा, ठीक है। और इसके बाद भी अगर आपके पास कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उससे जरूर सॉल्व करेंगे, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and bye.